Hello friend, welcome to my channel. दोस्तों, उम्र कोई भी हो, खूबसूरत दिखना हर महिला की चाहत होती है, लेकिन खूबसूरत दिखने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है स्वस्थ और बेदाग त्वचा। लेकिन बढ़ती उम्र, धूल, मिट्टी और प्रदूषण हमारी त्वचा को नुकसान पहुंचाते हैं, जिससे त्वचा उम्र से पहले झुर्रियों, झाइयों और दाग धब्बों से भरने लगती है। लेकिन चिंता ना करें, क्योंकि हमारी रसोई में कुछ ऐसे जादुई नुस्खे मौजूद हैं जो चेहरे पर दाग धब्बों के रूप में दिखने वाली झाइयों यानी कि पिगमेंटेशन से छुटकारा दिला सकते हैं। इससे पहले कि मैं आपको ये नुस्खे बताऊं, पहले हम जान लेते हैं कि पिगमेंटेशन या झाइयाँ आखिर होती क्या हैं और हमारे चेहरे पर क्यों हो जाती हैं। पिगमेंटेशन या झाइयाँ त्वचा में मेलानिन के स्तर के बढ़ने से होती हैं। इसका मुख्य कार्य है सूर्य की तेज किरणों से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से त्वचा की सुरक्षा करना। जब अल्ट्रावायलेट किरण त्वचा को ज़्यादा प्रभावित करने लगती हैं तो सुरक्षा कवच के रूप में मेलानिन रिलीज होता है, जिसकी वजह से चेहरे पर हल्के काले भूरे रंग के धब्बे हो जाते हैं, जो कि देखने में बहुत बुरे लगते हैं। यही काले भूरे धब्बे दरअसल झाइयाँ होती हैं। महिला हो या पुरुष, दोनों में ही यह समस्या दिखाई दे सकती है। यह समस्या आमतौर पर 25 से 50 वर्ष की उम्र में हो सकती है। तो चलिए फिर झाइयों को दूर करने के उपाय जान लेते हैं। झाइयों व काले धब्बों को हटाने में आलू बहुत प्रभावशाली है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें कैटकोलेस एंजाइम होता है जो मेलानिन को नियंत्रित कर सकता है। कुछ हफ्तों के लिए हर रोज़ दिन में दो बार एक आलू को घिसकर झाइयों वाले हिस्से पर लगाएं। 10 मिनट के लिए रहने दें और फिर चेहरा धो लें। एप्पल साइडर विनेगर में मौजूद एस्ट्रिंजेंट त्वचा की प्राकृतिक रंगत को बनाए रखने में मदद करता है। इसमें बीटा कैरोटीन भी होता है जो कि पोर्स की वजह से खराब हुई त्वचा को ठीक करने में मदद करता है। एप्पल साइडर विनेगर या सेब के सिरके के प्रयोग से त्वचा को नई जान मिलती है। एक बड़ा चम्मच सेब के सिरके में चार चम्मच पानी मिलाकर रुई से पिगमेंटेड एरिया पर लगाएं। पाँच मिनट बाद ठंडे पानी से धो लें। दिन में दो बार आप इसका इस्तेमाल कर सकती हैं।
एलोवेरा की फ्रेश लीफ से पल्प निकालकर चेहरे पर लगाएं, फिर इसे सूखने पर धो लें। कुछ हफ्तों तक इसका रोज़ इस्तेमाल करें, इससे चेहरे पर निखार भी आएगा। एलोवेरा प्राकृतिक औषधि है और इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स झाइयों को जड़ से ख़त्म करने में मदद करेंगे। चंदन का पेस्ट त्वचा को ठंडक पहुंचाता है और झाइयों को भी दूर करता है। दो बड़े चम्मच चंदन पाउडर में गुलाब जल मिलाकर झाइयों पर लगाएं और सूखने पर धो लें। कुछ दिनों तक हर रोज़ इसका इस्तेमाल करें, इससे चेहरे पर नेचुरल ग्लो भी आ जाएगा और झाइयाँ भी दूर हो जाएंगी। नींबू का रस नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट होता है और ये गुण झाइयों का इलाज कर सकते हैं। इसके अलावा नींबू में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं, जो कि त्वचा को सूरज की हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाते हैं। आधा नींबू का रस लें और उसमें एक चुटकी हल्दी और आधा चम्मच शहद मिलाकर झाइयों पर लगा लें और सूखने पर धो लें। फ्रेंड्स, इन घरेलू उपायों को रेगुलर इस्तेमाल करने से आप झाइयों से हमेशा के लिए मुक्ति पा सकते हैं और आप पाएंगे एक स्वस्थ और बेदाग त्वचा। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो ज़रा भी पसंद आया तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए।